हेलो दोस्तों, आप सभी का GTC academy में स्वागत है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे कि हमारी जितनी भी अपकमिंग वीडियोस होंगी उन सभी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। आज हम बात करने वाले हैं क्लास 10th की मैथ्स का जो chapter 14 है statistics, उसमें हमने exercise 14.1 को कंप्लीट सॉल्व कर लिया है और जिस किसी ने यह वीडियोस नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको इन सभी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा। इसमें हमने जो है माध्य निकालना सीखा है और इंग्लिश वाले जो है इसमें मीन निकालना सीखा है। तो जिस किसी ने मीन और माध्य निकालना नहीं सीखा है तो आप जाकर के देख सकते हैं इन वीडियोस को। हमने इनको बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट से सॉल्व किया है। उसी प्रकार से आज हमारी exercise 14.2 स्टार्ट होने वाली है। तो 14.2 में हम मोड निकालने वाले हैं और हिंदी मीडियम वालों के लिए हम बहुलक निकालने वाले हैं। तो मोड और बहुलक हम दोनों चीज निकालने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारे पास 14.2 का जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारे पास, वो है निम्नलिखित सारणी किसी अस्पताल में एक विशेष वर्ष में भर्ती हुई रोगियों की आयु के दर्शाती है। उपरोक्त आंकड़ों के बहुलक और माध्य ज्ञात कीजिए। दोनों केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों की तुलना कीजिए और उनकी व्याख्या कीजिए। अब हमने इसमें क्या निकालना है कि सबसे पहले इन्होंने बोला है कि हमको बहुलक और माध्य दोनों चीज निकालनी है। तो सिंपल तरीके से सबसे पहले बहुलक निकालेंगे, उसके बाद हम माध्य निकालेंगे। अगर जिस किसी ने माध्य यानी कि मीन निकालना नहीं सीखा है तो वो यहां पर देख सकते हैं। और इंग्लिश मीडियम वालों के लिए यहां पर जो है आप देख रहे होंगे कि क्वेश्चन शो हो रहा होगा, तो आप यहां से पढ़ सकते हैं या आपके पास बुक होगी तो आप बुक से क्वेश्चन को रीड कर सकते हैं। तो हमको सबसे पहले क्या निकालना है, हमको निकालना है बहुलक और इंग्लिश मीडियम वालों के लिए हमको क्या निकालना है, मोड निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारे पास बारंबारता सारणी दी हुई होती है और बहुलक निकालने के लिए यहां पर हम एक चीज का यूज करते हैं, तो वो चीज होती है ये जो हमारे पास fi की वैल्यू दी हुई होती है क्वेश्चन में, तो इसमें देखते हैं हम जो फ्रीक्वेंसी होती है यानी कि सबसे बड़ा जो नंबर होता है वो हमारा जो है इसमें F1 की वैल्यू होती है। तो that means इसमें हमको सबसे बड़ा नंबर फ्रीक्वेंसी में कौन सा दिख रहा है, वो दिख रहा है हमको 23, तो इसको हम मार्क कर लेते हैं। ठीक है, ये वाली वैल्यू होगी हमारी F1 और ये वाली वैल्यू होगी हमारी F0 और F1 के बाद वाली वैल्यू होती है हमारी F2। अब ये F1, F0, F2 क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि यह फॉर्मूले में हमारा यूज होने वाला है। और स्टार्टिंग वाला नंबर जो हमारा होता है वो होता है L की वैल्यू, यानी कि L की वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी 35, यानी कि ये जो फर्स्ट नंबर होता है यह इस लाइन में जो पहला वाला नंबर होगा वो हमारे L की वैल्यू होगी। ठीक है, दूसरी चीज इसमें फॉर्मूले में हमारे पास जो यूज होता है वो होता है H। सबसे पहले मैं फॉर्मूला ही लिख लेता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो हमारे पास बहुलक और इसको इंग्लिश में बोलते हैं मोड। इसको निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है L plus F1 minus F0 upon 2 F1 minus F0 minus F2 और इंटू एच। अब h क्या होता है हमारा, वैसे तो मीन में हमने जो है h निकालना सीखा है, अगर जिस किसी ने h की वैल्यू निकालनी नहीं सीखी है तो वो यहां पर देख सकते हैं। h की वैल्यू क्या होती है, अगर मैं 5 को 15 में सब्सट्रैक्ट करूंगा तो क्या आ जाएगा, 15 माइनस अगर 5 कर देंगे हम तो कितना आ जाएगा, तो 10 आ जाएगा। यानी कि जब आप इन सबके बीच में देखेंगे तो 10 10 का गैप है। कितने का गैप है, 10 10 का गैप है, यानी कि जो डिफरेंस है वो 10 है। तो ये जो 10 आया है हमारा, ये होती है हमारी h की वैल्यू। तो सिंपली h की वैल्यू हम इसमें पुट कर लेते हैं। अब हमारे पास जो जो वैल्यू है हमको चाहिए थी वो हमने निकाल ली है। अब मैं आपको यहां पर लिख करके बता देता हूं साइड में। सबसे पहले हमारे पास L की वैल्यू क्या है, L की वैल्यू हमने निकाली है कितनी, ये है हमारी 35, L की वैल्यू है 35। दूसरा हमने क्या निकाला है, हमने F0 निकाला है, तो F0 की वैल्यू क्या है 21, तो यहां साइड में लिख लो 21। F1 की वैल्यू है हमारे पास 23 और F2 की वैल्यू है हमारे पास 14 और H की वैल्यू कितनी है, H मतलब डिफरेंस, तो डिफरेंस आया है हमारा 10। अब सारी वैल्यू आ चुकी है, अब हम इस फॉर्मूले में पुट करने वाले हैं। तो पुट कैसे करते हैं, तो यहां ध्यान देना, वीडियो को विदाउट स्किप किए देखोगे तो बिल्कुल भी डाउट नहीं रहेगा। L की वैल्यू कितनी है 35, तो यहां 35 लिख देंगे, प्लस F1 कितना है, F1 है 23, तो यहां 23 लिख दो, माइनस F0 कितना है 21 अपॉन 2, F1 की वैल्यू कितनी है 23 माइनस F0 की वैल्यू है 21 माइनस F2 की वैल्यू कितनी है 14, तो यहां आ जाएगा हमारा 14, ब्रैकेट क्लोज इनटू h की वैल्यू कितनी है, h की वैल्यू है 10, तो यहां लिख देंगे हम 10। अब इसको सॉल्व करने वाले हैं, तो यहां पर सबसे पहले ये 35 तो हमारा वैसे का वैसे ही रहेगा, इन दोनों को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो कितना बचेगा, ये बचेगा 2 अपॉन 2 की मल्टीप्लाई 23 के साथ करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास 46 माइनस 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 का प्लस हो जाएगा, यानी कि ये दोनों नंबर आपस में जुड़ जाएंगे, तो 4 और 1 होता है 5 और 1 और 2 हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास 3। ठीक है, अब यहां पर इंटू 10 को वैसे ही रहने दो। अब इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास 35 प्लस, यहां पर देखिए इस 10 की मल्टीप्लाई यहां ऊपर 2 के साथ होगी तो ये आ जाएगा हमारे पास 20 एंड यहां पर जब आप इन दोनों को सब्सट्रैक्ट करोगे यानी कि घटाओगे तो 6 में से 5 को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो बचेगा 1, 4 में से 3 को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो बचेगा 1। अब हमको क्या करना है, 11 से 20 को डिवाइड करना है, तो यहां पर हम कर लेंगे सबसे पहले 11 से डिवाइड करेंगे 20 को, 11 1 जाए 11 हो जाएगा आपका, 9 बचेगा, यहां पॉइंट लगाना पड़ेगा और यहां 0 हो जाएगा, 11 8 जाए 88 हो जाएगा आपका। ठीक है, इधर कैरी ले लेंगे तो ये 10 हो जाएगा यानी कि 2 हो जाएगा। ठीक है, और पॉइंट लगा हुआ है तो यहाँ 0 लग जाएगा, तो 11 1 जा 11। अब देखो यहाँ 20 से हमने स्टार्ट किया था तो ऐसे ही 81 81 हमारा रिपीट होता जाएगा। तो हम बस इसको इतना ही सॉल्व करेंगे, तो यहाँ लिख देंगे 35 प्लस, देखो 11 से 20 को जब डिवाइड किया तो हमारे पास वैल्यू क्या आई है, हमारे पास वैल्यू आई है 1.81। अब 1.81 को इस 35 में ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास 36.81। तो दोस्तों इस प्रकार से जो हमारा बहुलक निकला है वो कितना निकाला है हमने, वो निकाला है 36.81, यानी कि मोड हमको निकालना था तो मोड हमने निकाल लिया है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब हमको क्वेश्चन में क्या निकालना है, अब हमको माध्य यानी कि मीन निकालना है। तो मीन हम अब निकालने वाले हैं। तो मीन को निकालने के लिए आप वीडियो के अंत तक बने रहें और वीडियो को विदाउट स्किप किए देखें। तो आइए निकालते हैं मीन को। मीन निकालने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना होता है, हमें xi निकालना होता है। तो जो प्रोसेस हमारा मीन निकालने में है, माध्य निकालने में है, वही हम इसमें यूज करने वाले हैं। तो अभी हमने क्या निकाला है, बहुलक निकाला है। अब हमको क्या निकालना है, माध्य निकालना है। तो माध्य निकालने के लिए सबसे पहले हमें xi निकालना होता है। तो xi की जो वैल्यू आती है वो कैसे आती है, वो आती है हमारा जब हम इन दोनों नंबरों को ऐड करते हैं, यहां कर ही लेता हूं ताकि आपको जो है रिवाइज हो जाएगा। इन दोनों नंबरों को ऐड करेंगे यानी कि 5 प्लस 15 ऐड करेंगे और 2 से डिवाइड कर देंगे और सिंपली हमारा कितना आ जाएगा 20/2। तो that means ये कट जाएगा, तो xi की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास कितनी, 10। यानी कि जो पहला xi की वैल्यू आई है वो आई है हमारा 10। ठीक है, अब हमको क्या करना होता है, डिफरेंस जब सब में सेम है तो हमारे h की वैल्यू कितनी आई थी वो हम पहले ही निकाल चुके हैं बहुलक में यानी कि मोड में, तो वो आया था हमारा 10। अब इसमें हम 10 10 ऐड करते जाएंगे तो सारी xi की वैल्यू हमारी निकल जाएगी, इससे हमारा टाइम भी बच जाएगा। तो 10 में 10 ऐड करेंगे तो 20 आ जाएगा, 30 आपका, एंड फिर आ जाएगा 40, 50 एंड 60। xi निकल चुका है। अब हमको निकालना होता है di। तो di के लिए फॉर्मूला होता है xi minus a। A क्या होता है हमारा, जो सिंपली हमारा बीच वाला नंबर होता है, बीच वाला कौन सा, xi में। तो टोटल कितने हैं, 1 2 3 4 5 6। अब जब हमारे पास 6 हैं तो हम क्या लेंगे यहां पर, सिंपली 30 हमारा क्या हो जाएगा, a की वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, तो that means हमको क्या पुट करना पड़ेगा, a की जगह 30 रख देंगे और xi क्या है हमारे पास 10 है, तो 30 में हम जो है 10 को माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा माइनस का 20, ये माइनस का 10 आ जाएगा, ये 0 और ये कितना आ जाएगा हमारे पास 10, 20 एंड 30। ठीक है, अब हमको ui निकालना होता है, तो ui के लिए क्या करते हैं हम, ui के लिए करते हैं di upon h। h की वैल्यू हमारी 10 है तो 10 से डिवाइड कर देंगे हम किसकी वैल्यू, di की वैल्यू। तो di की वैल्यू ये रही, तो h की वैल्यू कितनी आई है हमारे पास 10, तो यहाँ 10 पुट कर देंगे, यानी कि हमारा क्या आ जाएगा 10 से 20 कटेगा 2 टाइम्स, लेकिन माइनस में -1 0 1 2 एंड 3। अब हमको निकालना होता है FI and UI। Simple तरीका है, बस आपको पता होना चाहिए कि कॉन्सेप्ट क्या है हमारा। FI UI क्या होता है, यानी कि FI के नंबर की मल्टीप्लाई करते हैं हम UI के नंबर के साथ, तो 6 2 जा हो जाएगा 12 लेकिन माइनस का, 11 1 जा 11 हो जाएगा लेकिन माइनस का, 21 की मल्टीप्लाई 0 के साथ करेंगे तो 0 आ जाएगा। एंड सिंपल तरीके से हमारा 23 की मल्टीप्लाई 1 के साथ करेंगे तो 23 आ जाएगा, और 14 की मल्टीप्लाई 2 के साथ करेंगे तो 28 आ जाएगा, और 5 की 3 के साथ करेंगे तो 15 आ जाएगा। इस प्रकार से FI UI आ गया है। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, ये कितना हो जाएगा, 2 और 1 3 हो जाएगा, 1 और 1 2, यानी कि माइनस का 23। अब इसको ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 8 और 3 कितना होता है हमारा 11, और 11 और 5 हो जाएगा 16, 16 का 6 हो जाएगा, इधर 1 कैरी हो जाएगा, 3 2 5 1 कैरी था तो 6, यानी कि 66। अब जो है 66 में जो है हम जो है 23 को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो यहां से हमारा क्या निकल जाएगा, summation FI UI is equal to क्या हो जाएगा, 6 में से 3 को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो 3 बचेगा, 6 में से 2 सब्सट्रैक्ट करेंगे तो 4 बचेगा। लेकिन जो है सिंबल जो है बड़े नंबर का आएगा, बड़ा नंबर हमारा प्लस में है तो प्लस हम लिखते नहीं है। FI की वैल्यू हमारी यहाँ आ जाएगी। FI की वैल्यू क्वेश्चन में तो दिया हुआ नहीं है, तो हम क्या करते हैं, इन सारे नंबरों को ऐड करके हम अपने FI की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो FI के लिए क्या करना पड़ेगा, इन सारे नंबरों को ऐड करते हैं, तो 6 और 1 7 8 3 11 हो जाएगा, और 4 ऐड करेंगे तो 15, और 5 ऐड करेंगे तो 20, 20 का 0 2 कैरी हो जाएगा, 1 2 3 2 5 5 और 1 6 2 कैरी था तो 8 हो जाएगा। That means हमारे FI की वैल्यू कितनी आई है, 80। अब हमारे पास FI UI भी आ चुका है, हमारे पास जो है सिंपल तरीके से FI की वैल्यू आ चुकी है और A भी आ चुका है। अब हमको क्या निकालना है, माध्य। तो माध्य निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है, जब हम माध्य निकालते हैं, इसको हिंदी में तो माध्य बोलते हैं लेकिन इंग्लिश में मीन बोलते हैं। मीन निकालने के लिए फॉर्मूला होता है हमारे पास A plus summation FI UI upon summation FI into H। ठीक है, इसमें अब हम जो है वैल्यू पुट करने वाले हैं, तो हमारे पास A की वैल्यू कितनी है, A की वैल्यू जो है हमारा कितना है 30, तो यहाँ 30 पुट कर देंगे, यहाँ हो जाएगा 30 प्लस इसकी वैल्यू कितनी आई है 43, तो यहाँ 43 पुट कर देंगे, अपॉन में क्या हो जाएगा हमारा 80 हो जाएगा, इंटू h की वैल्यू कितनी है 10, तो यहाँ 10 हो जाएगा। अब हमको सॉल्व करना है तो कितना आ जाएगा, इस जीरो से ये जीरो उड़ा दो, 43 की मल्टीप्लाई 1 के साथ करेंगे तो आपका 1 ही आएगा, तो that means 30 plus 43 upon 8। अब 8 से डिवाइड कर देंगे हम किसको, 43 को, तो यहां पर कर लेते हैं, जब 8 से डिवाइड करेंगे 43 को तो कितना आ जाएगा, 8 5 जब 40 हो जाएगा हमारा, यहाँ 3 बचेगा, यहाँ पॉइंट लग जाएगा, यहाँ 0 आ जाएगा, 8 3 जा हो जाएगा हमारे पास 24, ठीक है, यहाँ बचेगा हमारा 6, ठीक है, सिंपली अब 6 आ चुका है तो यहाँ पॉइंट लगा हुआ है 0 आ जाएगा, 8 7 जा हो जाएगा हमारा कितना 56, सिंपली यहाँ 4 आ जाएगा, ठीक है, और पॉइंट लगा हुआ है तो यहाँ 0 लग जाएगा, 8 5 जा, तो that means हमारे पास इसकी वैल्यू कितनी आई है 5.37, तो हम 38 लिख सकते हैं इसको, तो ये हो जाएगा 30 प्लस 5.38। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 35.38। बस हमको यही निकालना था, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है इसमें हमको दो चीजें निकालनी थी, एक हमको बहुलक और दूसरा हमको माध्य निकालना था। और इंग्लिश वालों के लिए क्या है, पहले हमको मोड निकालना था जो हम पहले पार्ट में निकाल चुके हैं, और इस टाइम हमने क्या निकाला है, इसका मीन निकाला है। तो माध्य और बहुलक दोनों चीज हमने निकाल ली है। हमारा जो है मीन आया है 35.38। बस हमको इतना ही इस क्वेश्चन में फाइंड करना था। अगर आपको कहीं पर डाउट लगता है, कहीं पे कंफ्यूजन होता है, तो वीडियो को आप एक दो बार जरूर देखें, ताकि पहली बारी में आपको समझ में नहीं आएगा। अगर आप एक दो बार प्रैक्टिस करते हैं क्वेश्चन की तो 100% गारंटी है कि आपके समझ में क्वेश्चन बिल्कुल आपके दिमाग में बैठ जाएगा और आप एग्जाम में इसको क्वेश्चन को बिल्कुल देखते ही उड़ा सकते हो। अब जो है हम इस एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि पहला क्वेश्चन अगर हम थोड़ा सा लंबा बना दें, यानी कि दो तीन क्वेश्चन अगर एक ही वीडियो में सॉल्व करेंगे तो आप जो है कंफ्यूज हो जाओगे कि कैसे हम मोड निकालते हैं, कैसे हम मीन निकालते हैं, खिचड़ी बन जाएगी। इसलिए हम आज इस वीडियो में एक ही क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, बाकी हम जो क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज के उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तब तक आप इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करते रहें और अगर हो सके तो आप वीडियो को लाइक करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, और कमेंट जरूर दें अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तब तक के लिए बाय बाय।